Hello friends, welcome to my channel Neelam Babbar. अगर आप dry skin से हैं परेशान, तुरंत फॉलो करें कुछ फूड एंड टिप्स। फ्रेंड्स, सर्दी आने को तो रोका नहीं जा सकता, बट अपनी dry skin को नर्म और नम ज़रूर बनाया जा सकता है। क्या आप भी मेरी तरह dry skin से परेशान हैं? आप जानते होंगे कि dry skin पर एजिंग जल्दी होती है, झुर्रियाँ जल्दी पड़ जाती हैं, बट अगर हम इसकी केयर करें तो हम एजिंग और झुर्रियाँ पड़ने के प्रोसेस को डिले कर सकते हैं और उन्हें आगे बढ़ने से रोक भी सकते हैं। कैसे अपनी स्किन को नरम और नम बनाएं? सर्दी के मौसम में स्किन अक्सर ड्राई दिखने लगती है। स्किन की ड्राइनेस से बचने के लिए हम डिफरेंट टाइप के मॉइस्चराइज़र एंड क्रीम्स का प्रयोग करते हैं, लेकिन उसके बाद भी हमारी स्किन ड्राई ही रहती है। सर्दियों में हेल्थ और त्वचा का अधिक ध्यान रखना चाहिए। मैं आपको बताऊंगी कि dry skin को कैसे ठीक रखा जा सकता है। रूखी और बेजान त्वचा हमारी सुंदरता को कम करती है। इस भागदौड़ वाली ज़िंदगी में हम अपने खाने पीने का भी प्रॉपर ध्यान नहीं रख पाते। बैड लाइफस्टाइल का सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हमारी हेल्थ एंड स्किन पर पड़ता है, जिससे हमारी स्किन पर रिंकल्स, झुर्रियाँ, आंखों के नीचे कालापन और रूखापन साफ दिखाई देने लगता है। उसके लिए हम क्या कर सकते हैं? हमें अपनी डाइट में सर्दियों में प्रोटीन और न्यूट्रिएंट से भरपूर फूड का प्रयोग करना चाहिए। सर्दी में हमारी इम्यूनिटी भी कम हो जाती है, इसलिए हेल्दी डाइट लेनी चाहिए, जैसे dairy products. Dairy products skin की ड्राइनेस से बचने के लिए मिल्क प्रोडक्ट बेस्ट माने जाते हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे दूध, दही, पनीर, टोफू, छाछ आदि त्वचा को अंदर से नरिश करने का काम करते हैं, क्योंकि इनमें प्रोटीन अत्यधिक मात्रा में होता है। इसके साथ हम लेते हैं कुछ वेजिटेबल्स जैसे मशरूम्स। मशरूम्स को एक सब्जी के रूप में यूज़ किया जाता है। मशरूम्स में विटामिन डी की मात्रा अधिक होती है और इसके साथ साथ शरीर में पानी को लंबे समय तक बनाए रखने की सहायता भी करता है। पालक, पालक में विटामिन ई होता है जो, और इसमें बहुत से एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो सब प्रकार की स्किन प्रॉब्लम से हमें बचाते हैं। It also clean your skin from inside out.
गाजर, गाजर में विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है। अगर आपकी स्किन बिल्कुल ही ड्राई हो जाए तो गाजर को अपनी डाइट में ऐड करें, सब्जी बनाकर खाएं या गाजर का जूस पिएं। गाजर का जैम और पिकल भी खा सकते हैं। नेक्स्ट, कुकम्बर यानी खीरा, ये स्किन को फर्म एंड स्ट्रॉन्ग बनाने में हेल्प करता है। खीरे में सिलिका होता है जो स्किन में फ्लेक्सिबिलिटी लाता है और उसे नम रखने में सहायता करता है। कोरिएंडर यानी धनिया, इसमें भी सिलिका होता है जो हमारी स्किन की अंदर की नमी को बनाकर रखता है। स्वीट पोटैटो यानी शक्करकंदी हमारी स्किन को सूदिंग बनाने में हेल्प करती है और साथ-साथ हमारे अंदर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में भी हेल्प करती है। अस्पारेगस, इसमें विटामिन ई होता है जो हमारी स्किन को डैमेज होने से बचाता है। अब बारी आती है फ्रूट्स की। पपाया, ये भी हमारी स्किन को नम रखने में सहायता करता है। एवोकाडो, इसमें विटामिन ई होता है जो हमारी स्किन को मॉइस्ट रखता है एंड प्रिवेंट एजिंग। पोमीग्रेनेट यानी अनार, one of the best fruit for skin, क्योंकि इसमें विटामिन ए होता है और उसके साथ साथ हाई अमाउंट ऑफ वाटर और मिनरल्स भी होते हैं। इसके साथ हम अपनी डाइट में और क्या ऐड कर सकते हैं? Eggs, one of the most effective food to prevent dryness of skin. कुछ लोग एग वाइट तो खाते हैं परंतु एग योक यानी येलो पोर्शन को फेंक देते हैं, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। येलो पार्ट में वे न्यूट्रिशनल कंटेंट होता है जो हमारी स्किन को चाहिए, इसलिए हमें एग्स या वाइट पोर्शन एंड येलो दोनों ही खाने चाहिए। इसके साथ हम अगर हम नॉन वेजिटेरियन हैं तो फ़िश का सेवन कर सकते हैं। फ़िश को अपनी डाइट में अगर हम ऐड करते हैं तो हमें असेंशियल फैटी एसिड्स मिलते हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। इसके साथ साथ जो हमारे लिए सबसे ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है पानी। Very important part of our food. पानी की बॉटल को तो हमेशा हैंडी रखें। सर्दियों में आमतौर पर पानी कम पिया जाता है, लेकिन अगर पानी हम कम पीते हैं तो हमारी स्किन ड्राई हो जाती है, इसलिए पानी मैक्सिमम पीना चाहिए। अगर मुश्किल लगे या हो सके तो हमें गर्म पानी पीना चाहिए। गर्म पानी हमारे लिए स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होगा।
Dry skin के लिए अपनी डाइट में कुछ सीड्स और नट्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे फ्लैक्स सीड्स, अलसी के बीज। ये शरीर के अंदर की नमी को बरकरार रखने में हेल्प करते हैं। इनमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। सर्दियों में नट्स यानी ड्राई फ्रूट खाने चाहिए। ड्राई फ्रूट में जो ऑयल होता है dry skin के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है, स्पेशली अखरोट, इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। इसके अलावा हमें ऑलिव ऑयल यूज़ करना चाहिए, जिसमें विटामिन ई, गुड फैट और बहुत से फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो स्किन को हेल्दी रखने में सहायक होते हैं। ये तो हैं फूड प्रोडक्ट्स जो हमारी डाइट में ऐड किए जा सकते हैं। जो इनमें से जो भी फूड्स ईज़िली अवेलेबल हों उन्हें हम अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। अब मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहती हूँ जो एक्सटर्नली अपनी dry skin को ठीक रखने में आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे apply good quality of cream based moisturiser, body lotion का प्रयोग नहाने के इमीडिएटली बाद करें ताकि जो नमी बॉडी में है उसे कायम रखा जा सके। बॉडी पर कोकोनट ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं। घर का काम करते समय ग्लव्स का प्रयोग करें। एडजस्ट योर शॉवर टेम्परेचर, यानी ज़्यादा बहुत ज़्यादा गर्म पानी के साथ ना नहाएं। Dry skin के लिए ज़्यादा गर्म पानी अच्छा नहीं होता। यूज़ ए ह्यूमिडिफायर। घर में अगर आप हीट चलाते हैं तो स्किन ड्राई हो जाती है, इससे बचने के लिए हमें ह्यूमिडिफायर यूज़ करना चाहिए। फायर प्लेस यानी आग के पास अगर आप ज़्यादा देर तक बैठते हैं तो उससे भी आपकी स्किन ड्राई होगी, इसलिए ज़्यादा देर तक आग के पास नहीं बैठना चाहिए। यदि आपका फूड जो मैंने आपको बताए हैं और प्रिकॉशंस या रेमेडीज़ काम नहीं करती, उसके बावजूद भी आपकी स्किन ड्राई रहती है, तो हमें डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट करें। यदि आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you.